श्री शिवाय नमस्तोभ्यम। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे vastu के अंदर ऐसे कोई यंत्र होते हैं जिसका आप यूज करेंगे, यानी उसका उपाय करेंगे vastu के अंदर, तो आपके घर का बहुत सारा vastu dosh भी दूर हो सकता है। कई बार ऐसी हमारी vastu की टिप्स एंड टॉक्स का भी यूज कर सकते हैं और साथ ही साथ उस टिप्स एंड टॉक्स के अंदर कुछ और फायदा करने के लिए हम अगर vastu के सिद्ध यंत्र, तब जब से सिद्ध किए यंत्र अगर आप आपके घर के अंदर या आपकी factory के अंदर या आपकी Shop के अंदर स्थापित करेंगे, प्राण प्रतिष्ठ करा के, तो उसका एक विशेष लाभ होता है, क्योंकि यंत्र में ही एनर्जी इतनी सारी होती है जिससे हर प्रकार का vastu dosh दूर होता है। यंत्र सिद्ध होना चाहिए, शुद्ध होना चाहिए और असरकारक होना चाहिए। आपके जीवन की बहुत सारी ऐसी समस्या, चाहे वो धन से जुड़ी हो, चाहे वो मन से जुड़ी हो या आपके तन से जुड़ी हो, घर में कोई भी प्रकार का कलेश रहता हो, घर में संबंध अच्छे ना हो, बिजनेस के अंदर मुनाफा ना हो रहा हो, नौकरी के अंदर सक्सेस ना हो, नौकरी नहीं मिल रही, आए दिन नौकरी छूट जाती है, घर में धन आ रहा है, पैसा टिक नहीं रहा, पैसे की बरकत नहीं हो रही, कई दिनों से लगातार मेहनत कर रहे पर धन नहीं दिख रहा, धन बच नहीं रहा, factory के अंदर कोई ना कोई समस्या आके खड़ी रहती है, तो यहाँ पे आपको जो दिखाए गए उपाय है वो भी कर लो। और साथ ही साथ आज की जो vastu tips है उसमें कुछ ऐसे यंत्रों को भी हमने समावेश किया है। अगर वो यंत्र आप अपने घर के अंदर, ऑफिस के अंदर या factory के अंदर स्थापित करेंगे तो बहुत कुछ ऐसी आर्थिक समस्या, आर्थिक नुकसान या मानसिक कष्ट, मानसिक चिंताएं और संबंधों में जो कलेश उत्पन्न हो चुका है वहां पे आपको फायदा होगा। फ्रेंड्स, vastu एक ऐसा शास्त्र है, अगर उसका प्रॉपर अगर यूज किया जाए, घर की रचना vastu के हिसाब से की जाए तो 100% बेनिफिट होता है। तो आप अंत तक इस वीडियो तक साथ जुड़े रहिए, आपको बहुत सारी ऐसी vastu tips एंड टॉक्स यहाँ पे पता चलेगी। और साथ ही हम आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं, आपको ऐसी जुड़ी और भी vastu tips एंड टॉक्स आपको, आपको पर्सनली देखनी हो तो हमारी एक एप्लीकेशन है जो गूगल पे पे है, गूगल प्ले स्टोर पे है, shiv vastu analysis, उसको वहाँ पे डाउनलोड कीजिए। वहाँ पे हमारे दो प्रोडक्ट है, जिसको बिजनेस, जिसको बिजनेस करना है vastu के अंदर, यानी vastu में अपना कार्य क्षेत्र बना है, vastu CONSULTANT बनना है, तो वहाँ से हमारा एक, एक पूरा कोर्स भी परचेस कर सकते हैं। और जिसको vastu की बहुत सारी टिप्स एंड टॉक्स में इंटरेस्ट है, वो कुछ ना कुछ ऐसे उपाय करना चाहते हैं, तो वहाँ पे आपको टिप्स एंड टॉक्स भी प्राप्त होगी। फ्रेंड्स, तो अब अंत तक जुड़े रहिए इस वीडियो के साथ। तो देखिए फ्रेंड्स, आज हम सबसे पहले आपको बताएंगे गोबर के कंडे दिलाएंगे आपको हर समस्या से निजात। सबसे पहले तो ये गाय का, जो देसी गाय होती है, जर्सी गाय नहीं, देसी गाय के अगर ये गोबर हो और उसको सुखा के ऐसे कंडे बनाए जाए या रेडीमेड कंडे मिलते हैं, पर आपको श्योरिटी होनी चाहिए कि ये देसी गाय के है, तो इसका बहुत बड़ा विशेष हवन में, पूजा में, पूजा सामग्री के अंदर, vastu के अंदर और हर तरह के उपाय के अंदर इसका विशेष योगदान है, जिसके बारे में हम आपको आज बताएंगे।
गोबर के कंडे को जलाना तो शुभ होता है ही है, लेकिन अगर उसमें घी और कपूर भी डाल दिया जाए तो इससे और भी शुभ और फलदायी परिणाम मिलने मिल जाते हैं। कपूर और देसी घी डालकर गोबर के कंडे का धुआँ करने से घर के सारे vastu dosh खत्म होते हैं। फ्रेंड्स, आपके गांव के अंदर गाय तो आपके वहां पे हो सकती है, शहरों में ये सब मिलना बहुत असंभव है, पर जिनके रिश्तेदार गांव से है या फिर आप कहीं से भी शहर से अगर आपको श्योरिटी है कि हम जो गोबर के कंडे ला रहे हैं वो देसी गाय के हैं, तो बहुत ही विशेष लाभ है। यहाँ पे आपको क्या करना है, देसी गाय का घी भी लेना है और भीमसेनी कपूर भी लेनी है, और देसी गाय के गोबर के कंडे में उसमें थोड़ा घी और कपूर डाल के उसको जलाइए। प्रतिदिन सुबह शाम घर के अंदर उसकी धुनी कीजिए, एक घंटा, आधा घंटा, पंद्रह मिनट, बीस मिनट। अगर ये धुनी आपके घर पे रहेगी गोबर के गोबर के कंडे की, तो घर का संपूर्ण vastu dosh नष्ट होगा। चाहे वो vastu dosh ईशान कोण से बिलीव करता हो, चाहे वो अग्नि कोण का हो, चाहे वायव्य कोण का हो, चाहे नैऋत्य कोण का है। vastu के हिसाब से घर होना बहुत ही विशेष जरूरी है। बट जिनका घर vastu के हिसाब से नहीं है और कोई ऐसा उनके पास समाधान करने का समय नहीं है, पैसा नहीं है और उनकी स्थिति भी नहीं है, तो उनको अगर ये उपाय दिया जाए या किया जाए तो बहुत ही विशेष लाभ होता है। इस उपाय के अंदर एक ऐसी एनर्जी क्रिएट होती है, गाय का, गाय के कंडे, गो, गोबर के कंडे का बहुत ही शुद्ध यूज किया जाता है, जिससे vastu dosh, नकारात्मक ऊर्जा, पितृ दोष, ग्रह दोष, भूमि दोष, हर तरह के दोषों को में अच्छा विशेष परिणाम मिलता है। तो फ्रेंड्स, आपको देसी गाय का गोबर का कंडे कंडा लेना है, उसमें थोड़ा घी डालना है, वो भी शुद्ध घी होना चाहिए, देसी गाय का घी होना चाहिए, और साथ ही साथ भीमसेनी कपूर। रोज सुबह शाम पंद्रह बीस मिनट, आधा घंटा धुनी कीजिए, संपूर्ण vastu dosh से आपको, नकारात्मक एनर्जी से आपको छुटकारा मिल जाएगा और आपके हर काम बनने लग जाएंगे। फ्रेंड्स, आगे हम बताएंगे घर की इन जगहों पर रखे vastu pyramid. Pyramid आपको बहुत सारे शेप में मिलेंगे, मीन्स बहुत सारे प्रोडक्ट में मिलेंगे। धातु का पिरामिड, क्रिस्टल का पिरामिड, ग्लास का पिरामिड, स्टोन का पिरामिड, ऑर्गेनिक pyramid, pyramid के अंदर श्री यंत्र, गोमती चक्र, स्पाइरल, बहुत सारे पिरामिड से आपको मिलेंगे। उसको vastu में कहाँ रखने से क्या विशेष फल है उसके बारे में यहाँ पे थोड़ा बताया गया है। घर के उत्तर पश्चिम कोने पर vastu pyramid स्थापित करना एक अच्छा vastu उपाय माना जाता है। ये घर में समृद्धि लाने में मदद करता है और धन को आकर्षित करता है। फ्रेंड्स, घर का जो उत्तर पश्चिम दिशा है वहां पे चंद्र ग्रह का स्थापित है। चंद्र ग्रह यानी इंस्टेंट इनकम, रोजी रो, रोजी रोटी। अगर वहां पे कोई vastu dosh है, अगर दुकान है आपकी, factory है, अगर वायव्य कोण बिगड़ा हुआ है तो चंद्र डिस्टर्ब है, उसके अशुभ फल मिलेंगे, आपको कंटिन्यूटी और रोजी नहीं मिलेगी, यानी इंस्टेंट पैसा नहीं मिलेगा। तो वहां पे आप कोई भी एक पिरामिड स्थापित कीजिए उत्तर पश्चिम कोने में, तो उसका विशेष लाभ है।
समृद्धि लाने में मदद करता है और धन को आकर्षित करता है। घर के उत्तर पश्चिम कोने में vastu pyramid होने से घर के सदस्यों की आय में दर, आय दर में वृद्धि होती है, यानी इनकम जो होती है, इनकम में प्रोसेस ऐसा फास्ट होता है। अगर उनका बिजनेस है तो बिजनेस का ग्रोथ होता है, जॉब में प्रमोशन मिलती है, factory के अंदर बहुत अच्छी सेल होती है। जो इनकम है, जो फिक्स इनकम है, उसमें भी आय में वृद्धि होगी, यानी रिद्धि सिद्धि का आशीर्वाद प्राप्त होगा। वायव्य कोण के vastu dosh nivaran हेतु vastu pyramid रखने से बहुत बड़ा फायदा होगा। ये बहुत ही विशेष लाभ है। और इसके अंदर गोमती चक्र संबंधित ये पिरामिड है तो सोने पे सुहागा वायव्य कोण में रख दीजिए, इंस्टेंट आपको रिजल्ट मिलेगा, आपकी आय में वृद्धि होगी, घर में बरकत रहेगी, पैसा टिकने लगेगा। बिजनेस के अंदर, जॉब के अंदर कोई भी समस्या है, दुकान आपकी चल नहीं रही, तो ये उपाय करने से हंड्रेड परसेंट आपकी बिक्री में भी बढ़ोतरी होगी। फ्रेंड्स, घर के सदस्यों की आय की दर में वृद्धि होती है। ऐसे पिरामिड आमतौर पर वहां रखे जाते हैं जहां घर के सदस्य सबसे ज्यादा समय बिताते हैं। ये पिरामिड परिवार और घर में आय और समृद्धि से तो लाते ही है और आपसी सामंजस्य स्थापित करने में भी मदद करते हैं। अब यहाँ पे ये बताया रिलेशनशिप के लिए भी, अगर आपका ड्राइंग रूम वायव्य कोण में है, अगर नहीं भी है तो आप ड्राइंग रूम के उस वायव्य कोण के अंदर ये पिरामिड स्थापित कर देंगे तो वहां में आय में तो वृद्धि हो रही है, साथ ही साथ आपकी एकता बढ़ेगी, परिवार सुख बढ़ेगा, कौटुंबिक सुख बढ़ेगा, जिससे आप अपना जीवन का लुत्फ उठा पाएंगे, जीवन को जी पाएंगे और शांति मिलेगी, समृद्धि मिलेगी और सुख मिलेगा। हमेशा ये देखा गया है जहाँ पैसे बहुत होते हैं वहाँ लोगों के पास समय नहीं होते, परिवार एक दूसरे के साथ मिलते जुलते नहीं है, हर फैमिली सदस्य अपनी अपनी ज़िंदगी में मशगूल होते हैं। अगर उनके बेडरूम में या उनके ड्राइंग रूम में या फिर उनके लिविंग रूम में या उनके ज़्यादा जहाँ बैठते हैं, जैसे स्टडी टेबल हो गया, उसमें डाइनिंग टेबल हो गया, जहाँ एक साथ लोग इकट्ठा होते हैं वहाँ पे ये पिरामिड स्थापित किया जाए तो उनकी जो नकारात्मक सोच है, जो बॉन्डिंग है, नकारात्मक सोच की वजह से जो उनमें बॉन्डिंग की कमी आ चुकी है, एक दूसरे में एक करीब नहीं आ रहे, कनेक्ट नहीं हो रहे, तो उसका संपूर्ण vastu dosh nivaran होगा और आपके घर में सुख शांति समृद्धि बढ़ेगी। ये पिरामिड का ये विशेष लाभ है। आज की टिप्स थोड़ी प्रोडक्ट के साथ हमने कनेक्ट की है, जिससे आपको करने में सरलता हो और आपको इसका एक फायदा भी हो। यंत्र, यंत्र युग है ये, यंत्र रखने से बहुत अच्छा फायदा होता है। एक मंत्र युग था, मंत्र की उपासना करने से फायदा होता है, ये यंत्र युग है, यंत्र का उपाय करने से फायदा होता है। फ्रेंड्स, घर में तांबे का सूर्य लगाने के vastu लाभ, ये क्या है, बहुत ही विशेष चीज है ये। vastu की मानो तो घर में तांबे का सूर्य पूरे घर में के लिए ऊर्जा का एक उत्कृष्ट स्रोत माना जाता है। यदि आप सूर्य की ऊर्जा का प्रतीक तांबे का सूरज घर में लगाते हैं तो आपके घरों के चारों तरफ यश, कीर्ति, खुशहाली बनी रहती है। फ्रेंड्स, सूर्य नारायण की ऊर्जा, सूर्य देव का प्रकाश, उनकी एनर्जी अगर आपके घर के अंदर कोई भी प्रकार का vastu dosh है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट अगर सूर्य किरण वहां तक पहुंचती है तो वहां का हर तरह का vastu dosh दूर होता है। क्योंकि घर के अंदर यूवी माइनस यूवी वो कहीं पे भी स्थापित होगी तो घर में नेगेटिविटी रहेगी, बंधन दोष रहेगा, vastu dosh रहेगा और नजर का दोष रहेगा। अगर सूर्य नारायण की किसी भी तरह वहां पे किरण पहुंचती है, उनकी एनर्जी पहुंचती है, तो वहां के हर तरह के वायरस, कीटाणु, विषाणु सब नष्ट हो जाते हैं। अगर आपके पास क्रिस्टल है तो आप क्रिस्टल का पिरामिड भी ऐसी स्थिति स्थिति में रख देंगे तो vastu dosh होगा। पर यहाँ पे तांबे का सूर्य अगर आप आपके घर के अंदर पूर्व दिशा की दीवार पे लगाते हैं तो वहां से वो एनर्जी, वो वाइब्रेशन पूरे घर में स्प्रेड होंगे। हर घर का vastu dosh दूर होगा, नकारात्मक ऊर्जा दूर होगी, धन समृद्धि बढ़ेगी, प्यार मोहब्बत बढ़ेगी, बीमारियां दूर होगी, यश कीर्ति जस और आपको प्रमोशन प्राप्त होगी। यानी ये आपके जीवन के अंदर बीमारियां भी दूर करते हैं, आपकी धन वृद्धि भी करते हैं, घर में सब जनों को समंजन्य प्रेम स्थापित भी करते हैं, हर तरह से घर में मेल जुलाव रखते हैं और हर तरह का vastu dosh दूर करते हैं। एक तांबे का सूर्य पूर्व दिशा में लगा दीजिए, तुरंत आपको इसका विशेष लाभ होगा। और यह बहुत ही अच्छी रेमेडी है, ये करने जैसे रविवार के दिन ये प्रयोग करना है। तांबे को एक प्रभावशाली धातु के रूप में भी जाना जाता है और ऐसा माना जाता है कि इस तरह का सूरज घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार करता है। यह घर के लोगों के बीच साम-, सामंजस्य बनाए रखने में मदद करता है और इससे निकलने वाली ऊर्जा वातावरण में समृद्धि जोड़ती है, जिससे पारिवारिक कलेश भी मुक्ति मिलती है। तांबा इतना पवित्र, इतनी पवित्र धातु है, अगर उसकी कोई भी चीज घर में योग्य दिशा में रखी जाए तो उससे पॉजिटिविटी निकलती है। उसके वाइब्रेशन, उसका वाइब्रेशन, उसके वाइब्रेशन है, उसकी किरणें हैं, उनमें से निकलने वाली रेज हमारे घर के हर तरह का vastu dosh दूर करती है। ये सूरज अगर आप तांबे में लेते हैं तो सूर्यदेव की प्रतिमा तांबे में हो तो अति शुभ माना जाता है। घर की पूर्व दिशा में इसको स्थापित कर दीजिए, उसमें से निकलने वाले वाइब्रेशन, उसमें से निकलने वाली ऊर्जा, उसमें से निकलने वाली रेज आपके घर के वातावरण में मिश्रित होगी, घर में एक दूसरे को कनेक्ट करेगी, प्यार मोहब्बत बढ़ाएगी, घर में कहते हैं ना कलेश दूर करेगी, बीमारियां दूर करेगी, समंजन्य में सबको प्यार मोहब्बत और एक दूसरे के साथ जोड़ेगी, तो खुशहाली आपो आप घर में टिकने लगी। जहाँ बहुत बड़ा डिफरेंस पड़ गया परिवारों के बीच, परिवार एक दूसरे का मुंह देखना पसंद नहीं करते, छोटी छोटी बातों में क्लेश करते, अपने आप अपने अपने काम से काम रखते, ऐसे परिवारों के लिए यह बहुत बड़ा उपाय है। क्योंकि खासतर देखा गया है जहाँ धन है वहाँ पे हमेशा प्यार मोहब्बत कम है। किसी भी की तरह का रिलेशन डिस्टर्ब है तो ये उपाय कर लीजिए। घर में धन नहीं आ रहा ये उपाय कर लीजिए, घर में खुशहाली नहीं आ रही ये उपाय कर लीजिए, घर में बीमारियां है, प्रमोशन नहीं मिल रही, factory नहीं चल रही, दुकान नहीं चल रही, ये शुभ उपाय कर लीजिए। कुछ ही दिन में आपको घर के अंदर इतनी समृद्धि, सम-, खुशहाली और वातावरण शुद्ध मिलेगा कि आप खुद कहोगे कि बहुत मजा आ गया। क्योंकि इसकी जो रेज है वो हमारा घर के दूषित वातावरण को नष्ट करती है, ऑटोमेटिक वातावरण को शुद्ध करती है। ये उपाय करके ही जाना जा सकता है, बातों में इसे नहीं जाना सकता। ये बहुत ही विशेष लाभ है और करने जैसा है।
अब यहाँ पे एक रोजिंदी चीज है डॉक्यूमेंट्स, वो भी कैसे vastu के अंदर क्या दिशा है, कैसे रखना है और उसका क्या प्रभाव मानव जीवन पे पड़ता है। सबसे पहले बात करेंगे डॉक्यूमेंट को रखे सही जगह पर। अगर आपके, आपको कोई नया काम शुरू करना है तो समय जुड़े डॉक्यूमेंट, उससे जुड़े डॉक्यूमेंट्स, अप्रूवल पेपर या फिर मिले हुए ऑर्डर की कॉपी को आपको सही जगह पर रखनी चाहिए। इस तरह के कागजात के लिए उत्तर दिशा के बिल्कुल सेंटर की जगह सबसे अच्छी मानी जाती है। अगर इस जगह डॉक्यूमेंट्स रखे जाते हैं तो इससे भविष्य में कभी भी आपकी, इससे भविष्य में भी आपकी अच्छी ग्रोथ होने की संभावना रहती है। फ्रेंड्स, यहाँ पे बताया गया जीरो डिग्री नॉर्थ या थ्री सिक्सटी नॉर्थ। अगर आपकी ऑफिस है, factory है या आपका घर है, आपको किसी कंपनी का वर्क ऑर्डर मिला है, आपको कंपनी में काम करने का एक बहुत अच्छा सो अवसर मिला है, वो काम सही समय में, बजट में और टारगेट में खत्म कर सको, या बिजनेस के अंदर कोई बहुत बड़ा ऑर्डर मिला है उसको आप उसको पूरा कर सको, नौकरी के अंदर अच्छा प्रमोशन मिला है, अच्छी जगह का आपको प्रोजेक्ट मिला है कि आपको इस सेंटर को डेवलप करना है, तो उससे जुड़े कोई भी डॉक्यूमेंट्स है, अप्रूवल है, वर्क ऑर्डर है, उसको आप अच्छी तरह एक फाइलिंग कीजिए। उस फाइलिंग को आपके घर के उत्तर जोन यानी नॉर्थ जोन में, उत्तर दिशा में जीरो डिग्री या सिक्सटी डिग्री, या फिर आपकी ऑफिस की नॉर्थ में, या फिर आपकी factory की नॉर्थ में, जैसा आपको कन्वीनियंट लगे और जैसा आपका व्यवसाय है, वहां पे वो पूरा मंच, वो पूरी फाइल, डॉक्यूमेंट्स, अप्रूवल और वर्क ऑर्डर, ये सब वहां पे रखने से आपको काम के अंदर बहुत बड़ी ग्रोथ मिलती है। क्या एक तो आपको काम के अंदर आने वाली हर तरह की दुविधा, हर तरह के कहते हैं रुकावट दूर होती है, हर तरह की सपोर्ट सिस्टम क्रिएट हो जाती है, नए नए धन कमाने के अवसर होते हैं जो आपके सामने चल के आपके पास आते हैं। नॉर्थ के अंदर इतनी पावर है, एक मैग्नेटिक फील्ड है कि वो एनर्जी को अपनी तरफ खींचते हैं, धन को अपनी तरफ खींचते हैं। वहाँ का जो पद है शुभ पद, वहाँ पे सोम और बुध यानी सोम और कुबेर का स्थान है, ये बहुत शुभ स्थान है। यहाँ पे पॉजिटिविटी का बहुत बड़ा भंडार है, धन को आकर्षित करने की एक ऐसी एनर्जी है। वहाँ के जो लॉर्ड स्वामी हैं वो है बुध ग्रह। बुध आपको वाणी विलास और धन समृद्धि आपदा को आप पे प्रभावित करते हैं और आपको संपूर्ण भेंट देते हैं। तो इसी तरह आपको डॉक्यूमेंट रखने के लिए बहुत विशेष स्थान बताया गया है, तो आप इस टिप्स को भी फॉलो कीजिए, यंत्र को दिखाए गए वो यंत्र को यूज कीजिए। और कोई भी आपको जीवन में समस्या है तो हमारी बहुत सारी हमने वीडियो ऐसी बनाई है जहां आपको कोई भी प्रकार का vastu के लिए कोई भी बड़ा कदम नहीं उठाना, शास्त्रों में दिए गए ये सब लाइफस्टाइल के प्रयोग करना है जिससे आपके जीवन के अंदर कुछ ना कुछ समस्या दूर होगी। Thank you friends. Har Har Mahadev, Har Har Mahadev, Har Har Mahadev.